अलो देख सकता है क्रूद आपको एंती करना है तो आप मुझे लगता है आपको एंती करना है तो थोड़ा रित्रेस्मेंट करना दीजिए क्योंकि मार्केत यह ब्रेकाउट किया तो थोड़ा रित्रेस्मेंट किया आपका एंती पॉइंट था ब्रेकाउट एंती पॉइंट ब्रेकाउट लाग एंती पॉइंट तो मुझे लगता है यहां पर अगर एंती करना है तो मुझे लगता है थोड़ा रित्रेस्मेंट कर सकता है तो रित्रे करना है तो 50 moving average की आसपा सी anti करना चाहिए बाइ में और इसका थोड़ा नीचे ऐसे लगा सकता है तो अगर आप बड़ा ताइम पर में भी देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोर आवर में एक range में मर के घुम रहा है तो जिसे आप देख सकते हैं एक range में मर के चल रहा है एक range है तो यहाँ से और नीचे आने का संसेस भी है लेकिन एक रेजिस्टेन लाइन रेजिस्टेन लाइन आज देख स Maybe अगर फीर से रीत्रेश्मेंट करें तो आप एटि कर सकता है टो अगर आगर यहां से रीत्रेस्मेंट फिर मर्केर नीक्षे आ गया तो यह थीतालजींच 1780 का आसपास आ शकता है तो इसलिए आपको anti करना है तो anti के लिए आपको पज्च पहरे denharma से ही छोटा time frame में हमें जो range मिला है आप छोटा time frame में आप ढख सकता है anti के लिए range का थोड़ा उपर में तो इसलिए आपको buy करने से यह bouncing area जो होता है उसमें आ as you say, 50 moving average की आसपास. So, I hope you enjoy this video. If you like this video, please like and subscribe. Thanks for watching.